तो आज हम इंडस्वली सिविलाजेशन पूरा खतम कर देंगे और आगे चलके अगले दो महीने में हम सारे लेक्चर खतम कर देंगे जो भी लेक्चर है हिस्ट्री में तो आज हम पढ़ेंगे इंडेस्व incomली civilization तो इंडेस्व separately सिविलाइजेशन पढ़ने से पहले हमें देखना पड़ेगा हमने प्रिविएस lecture में पढ़ा था चाल कोलितिक एज में क्या हुआ था कि हमारे पास copper का discovery हो गया था copper हमारे पास क्अवर हो गया था तो जब copper discover हुआ और इन्होंने agriculture भी स्टार्ट कर दिया हमारे पास इन्होंने hunting तो करी रहे थे domestication स्टार्ट कर दिया copper discover हो गया तो अगर copper discover हो गया तो फिर क्या हुआ कि स्टार्ट करने के लिए इनको हर काम करने के लिए पानी जरूरी है तो पानी के लिए ज्यादा दूर ना जाना पड़े ने इसलिए यह हमेशह पानी के पास civilized करतेते तो इसलिए पानी के रहने लगे किसी रीवर के रहने लगे किसी तालाग के पास रहने लगे और एक साथ रहके सेम वो किछ्थेसे की तरह कि सीविल्फ consume दे अशिंगे, हमारे पासं इंटेडूस हुआ हमारे पास इंड़ाइली सिविलाइसश्जिन यो फ़से पहले नाम होर प्。 वर्स्ट Sight था जो Discover हुआ था इंडसवैली Civilization में और इसका इंडस नाम इसने पड़ा क्विकिये है रिवर इंडस नदी के पास था जो कि हिंदी में हमिसको बोलते हैं शिंदू घाटी सब्वयता सिंदू decent river हिंदी में बोलते हैं इंडस geliyor तो हम बोलेंगे Indus, Indus Valley Civilization, Indus एक रिवर था, इसलिए इस रिवर, Indus River के आसपास ये civilization हमें दिखी थी, तो हमने इसका नाम रख दिया Indus Valley Civilization, Indus Valley के पास और Civilization के मतलब सिविलाइज, मतलब डिवर के पास लोग रह रहे हैं, सेम कल्चर फोलो कर रहे हैं, सेम तरव ये चीज़े फोलो कर रहे हैं, तो यहां पर हमारे पास फर्स्ट साइट था, हरपन साइट, हरपा, हरपा जो था, अगर हम इसके मैप पर बात करें, पास यहां पर है हरपा हां म workers यहां पर हरपा ़मने दिख रहा है तो कोंसे नंदी के पास यह सब यहां जितने भी यह सब तो आधर हम अपन दिष्यात करें in और आपन स्पीजिशकि रावी रिवार के पास था 2020 सो मिहीं और प्रक्रेसं कोनधी के पास टैक्व है निसनले कोन Keasa पंजाब पाकिस्तान मोंटगो मेरी पंजाब पाकिस्तान एरिया भी अगन टिपाइट करें तो इंडिया का ये मैप है ये गुजुरात वाला एरिया है और ये हरपा पाकिस्तान की साइट है अभी के टाइम में ये पाकिस्तान है लेकिन उस टाइम पे इंडिया पाकिस्तान में पंजाब मों पॉनिंट वो इसका लोकेशन घरपब का यह उतना इन्पोर्ट नहीं कहली सोइन कि अरे और यह रवी तो रिवर तो पता चल गया कि रवी रिवर के पास है जहां से हम देख रहे थे कि रवी रिवर आ रही है यह रवी रिवर आ रही है यहां से और यह रपा च्विवारा सी विलाजेशन यहां है तो इसका रिवर क्या हो गया रवी रिवर हो गया अब डिस्कावर कप डिस्कावर की सीर में हुआ था उन्रतिस वेली स्विलाजेशन विफप डिसकावर हुआ था 1921 तोकि हरप़ा हुए को यहां करना सकते हैं कि इंडे स्वेली हुआ कि इसे लिए में पसिक्वेलिजेशन सुख पिने करके स्कथ हुआ था बात करें एक्सकाइवेटर कोन था डियारम साहनी आगी चलके हम ट्रिक याद करेंगे कि हम कैसे पता चले कि जैसे लोथल हो गया महेंजोदार हो गया हरपा हो गया तो यह सब किसने खोजा इंपोर्टेंट है दो चीजी से यहां पर इंपोर्टेंट है पहला तो हमारे पास यह इंपोर्टेंट है कि लोकेशन क्या है दूसरा कौन से डियवर के पास है उसके बाद डिस्कावरी कब हुई थी तक्राइक्सक्राइब गविव्यूच कया या Republicans था पूस्ता है एक्जाम है यहिए पूचता है, तो सिधा हम लोग यही पड़ेंगेए इसके बाद फैंडिंग्स हम अमतलब यहां क्या क्या हमें मिला हमने जब खोदा हरपा साइट को तो हमें क्या क्या मिला तो हमको मिला एक हमको मिला ग्रेंडरीज मिली जाएट में ऑग्रेंडरीज देख के हमने अनदाजा लगाया कि यहां पर अगरी कल्चुर होता था यहां पर यहां पर उपजता था इसलिए इसको रखने के लिए ग्रेंडरीज का यूसके बाद को फिन भरियल मतलब दफना दफना के एक जाते थे जैसे अगर आरज हम बात ऐसके बार ये तो हमें फड्र था हुष्ट टाउन है विचीज एक्सके वाद रहा ग़ंए एक्सकेवेटिड यहां पर पीरी दकी मिली दांसिंग नतराच की मूर्थी देख गाल यहां पर पर प्रकपर नहीं यहां पर स्यिफ क्या है एक स्टोन है जो कि एक की wa लेकिन हमने इसके धाचे से पता लगाया कि यह क्या है एक शीव नट्राज की मूर्ति है नट्राज बोलते है शीव को शीव का जो नट्राज का फोटो होता है उसके बाद यहां पे सिमेंट्री है यह हमारे पास सिमेंट्री आर एच है अब जगह का आम रख दिया आर एच सिमेंट्री आर एच सिमेंट्री आट इसी जैसे यह एरिया हो गया हमारे पास है यह हमारे पास एरिया हो गया हमनगे जिसको पूर जगह का जो शेप आए उपर से उसको हमने एक पुरआपर शेप में दे दिया उसके और बात करें तो हमारे पास नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आने से पहले, इसका जो ट्रिक है, वो क्या है, कि हरपा का जो ट्रिक है, कि हरपा को किसने खोजा, हरपा को किसने खोजा, दो हरपा को खोजा, यहाँ पे, नाम तो हमें पता चल गया, किसने खोजा, दयाराम सहानी ने, अब इसका ट्रिक क्या है इसका ट्रिक के अगर हम बात करें तो हमने सबसे पहला वर्ड पढ़ा हरपा हरपन सिविलाजेशन जिसको बोलते हरपा यहां से हमें क्या मिला हरोपा नकमला निकालेंगे सरफ रूट-वर्ड निकालेंग हम को यहां पयांब हमने निखाला निकाल भाप तो यहां निकाला निकाला हो एक दया निकाला एक राम लिफ फatte मुद्द है, राम देया लुटा लेकिन अब हरपा कैसे फिट भैठेगा हरपा कैसे पापा को भीट हहने पापा को कैसे cima भीट भीटा एंगे दो हम्धी पूज करते हैं Almost की पुजा करते हैं लेकिन हम कह सकते हैं कि राम जो है वो सबका पापा है राम is the father of all the virtual god. राम is the father of all the virtual god. अब यहां से तो हमारे पास बना ट्रिक बना कि पापा राम ने पापा राम ने दया किया अब इसमें क्या होगा कि पापा राम ने दया किया अब पापा से हमको याद हमको थाली यह लाइन याद रखना है क्या याद रखना है कि पापा राम ने दया किया सब पर दया किया दया किया कुछ भी आद कर लिजे तो मेरे पास यह एक ट्रिक बन गया इसमें हम क्या याद करेंगे कि पापा राम पापा याद करेंगे कि पापा से आजएगा दया राम और दया से आजाएगा दया सजो हमने नह में पापा राम ने दिया चेскимन हो यहां से हमने हर अपन सग् railroad कर लिए ये और फिर से में समयां जल्दोरी जो भी लिखा हुआ है वही exact चीज पुछेगा कि हरपन से कभी भी question आएगा M.C.U. के form में, one day exam में, तो इस से बाहर हरपन में नहीं आएगा, आप चाहे previous year उठा के जेखते हरपन से कोई भी question आएगा, तो इसके बाहर नहीं आएगा, chance बहुत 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 जादा कम है, 99% chance है कि नहीं आएगा, location क्या था, Montogue, Mary, Punjab, Pakistan, Montogue, Mary, याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये याद करना है कि लोगेशन क्या था, हरपन, हरपा का, Punjab, Pakistan, first site था, ये बहुत इंपोर्टेंट है, first site, हरपन was the first site which is excavated in Indus Valley Civilization, इसलिए, Indus Valley Civilization को हम हरपन Civilization भी बोलते हैं, ये कौन से रिवर के पास रवी रिवर, डिस्कवर के येर के था, 1921, 1921, बार बार बोलें, 1921 में हरपन Civilization डिस्कवर हुआ था, उसके बाद excavator कौन था, पापा राम ने सपट दया किया, तो पापा मतलब हरपा, दया राम, दया राम सहानी, राम ने दया किया, तो दया राम सहानी, उसके बाद तो हरपन में बहुत ज़्यादा, ये हमको रटना पड़ेगा, जो इसकी findings है, वो हमको रटना पड़ेगा, या किसी के पास कोई ट्रिक होता है, लेकिन एक्जाम में पूछता है, कि ग्रेंडी से ऐसे पूछतेगा, कि ग्रेंडी से पूछतेगा, कि कौफिन बरियल हमें, क तो सिदा हम टिक मारेंगे, आगे बढ़ेंगे, तो findings का थी, ग्रेंडी से कफिन बरियल, फर्स टाउन जो था, एक्सकी वेट करने के लिए, एक्सवेट हुआ था, उसके बाद डांसिंग ने ट्राज का स्टोन मिला था, एक सिमेट्री, एक सिमेट्री, एक सिमेट्री, बनेंगे, उसके बाद नेक्स आते हैं मोहंजो दारो पर, तो मोहंजो दारो जो है, वो उसका जो लोकेशन क्या है, अचा यह बिगेस्ट सिटी है, इंडस वैली सिविलाजेशन की, इंडस वैली सिविलाजेशन की, बिगेस्ट सबसे बड़ा एरिया है, इंडस वैली सिव इंडिया में नहीं है लेकिन अगर पूछता है कि इंडिया का क्या होगी क्योंकि हमारे पास लोकेशन इसका क्या है सिंथ पाकिस्तान लेकिन पाकिस्तान तो अभी हमारे इंडिया का नहीं है अगर इंडिया में नहीं तो है पाकिस्तान तो इंडिया में नहीं है लेकिन अग कोंई लेकिन कि पूछेगा कि इंडिया और का आद रखना है उथिसके एक बार में और अब ही हम पढ़ रहे हैं मोहंजी दारो का, तो महंजी दारो कोई का या देखना है, हमको कि अधर हैं, अगर पूझेगा मुझेगा इंडाइस वाली अगर पूचरिंघा उन्डारो का कोऊंसी है इंडिया में, एंडिया में कोन सी है राखी गरी उसके बाद मोहंजोदारो का लोकेशन क्या है तो सींध पाकिस्तान अच्छा हम देख लेते हैं एक बार यहां से मैप से तो यह मोहंजोदारो है हमारे पास यह रहा हमारे पास मोहंजोदारो अच्छा ये कौन से रिवर से आ रहा है तो कैसे पता लगाएंगे कौन से रिवर से आ रहा है तो ये बगल में रिवर जा रहा है ये वाला ये गया ये गया ये गया ये गया यहाँ पर कौन सा रिवर आया इंडस रिवर आया इंडस रिवर आया तो मोहंजो दारो कौन से रि तो पाकिस्तान के लोकेशन है उसके बाद सिंस जगा फाकिस्तान में दिस्टी की टाउन है फाकिस्तान में उसके बादर रिवर तो पता मortalidel games Hindu river cola hindi में कहते यहां वैसे इसका नाम है एम जब्स रिवर बींगे एंडिसर इस रिवर बी खेर के फास था उसके बाद discovery का year क्या था, 1922, यह second city यह excavate हुआ था, जो मोहिजिदारों के, वो इंडस्वाली civilization में, second site है जो की discover हुआ था, क्या हुआ था, कि 1921 में जब हमको 1850 civilization मिला, हमको जब 1921 में जब हमको 1850 civilization मिला, तो हमको लगने लगा कि यहां पर ऐसा थो नहीं है, कि यह एरिया है यह एक तरह के लोग रहेंगे, यहां पर यह पूरा एरिया में यहां भी लोग रहेंगे, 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 यहां भी लोग र रपन को थो थे एक साल बाद ही 1922 में मोहन्युदारी को खोज दिया मोहन्युद्रों को सब्सक्राइब कहिं यौत ने तो मोहन्युदारी को ढागे टिक विल दास-बिशनी अग्ली लाइन कहा रहा है कि बहुत जाएяти umaड़ा सैट किक्यों पी इंडिंस वैली मुहिंजश कवनेजिशला... कि इंडिंस वैली सिविलाजीश कि बहुत थैसी उलाज़ सिङलिजअ確ं़.. तो यहां पे, मुहनुझेदारों का यहां पर जून करेंगे नョ reflects. से दिखने पर लग रगलेगा कि यहां सीड़ी है यहां सीड़ी जिसे राजाउ-महराजों का होता था बए वी देखते हैं उसके बाद क्या कहते है उखर से पूरा इतना बड़ा पूल है पूल एरिया है उसके बाद बड़े-बड़े महल है उस टाइप का साइट फांट हुआ था इसी को हमने बोला था यह क्या है स्थेएधर ग्रेस में इसके बूं कНе ब Package ये कशन बहुत और आया हुआ है ग्रेट आप कोना साथ में व्हरीच बूल्में भूह होए उसमद्म हों था कुछ भूल कि लह ऑद लक्नवogen फचली पांड वत्जा तो यहां पर अलिशान तरह के से नहाना यहीं तो होगा अलिशान तरह के नहाना नहानाँ कहां नहाएंगे नौर्वल बात्रूम में तो नहांगे हम स्विंग्पूल में नहाएंगे एक luxury hotel में तो luxury swimming pool रहेगा, तो यहां पे luxury great बात है, तो luxury great बात है, तो luxury site में रहेगा, तो luxury site क्या है, Mohenjo-darow, इसके ऐसे याद रख सकते हैं, उसके बाद findings क्या थी, यहां के findings था great बात, तो biggest bath घाट, biggest bath घाट, जोब हमने बता दिया, एक swimming pool था, luxury swimming pool था, और luxury swimming pool कहां हो सकता है लगजरी site में, luxury site कहां है, luxury site कौन सी है, Mohenjo-darow है, उसके बाद great greenery भी मिली थी, एक बड़ी सी greenery भी मिली थी, उसके बाद bronze dancing girl भी मिला था, beard priest भी मिला था, beard priest मिला था man का terracotta toys, terracotta toys, terracotta toys, यहां पे photo है नहीं, terracotta toys का, लेकिन terracotta toys भी मिला था, bull seal मतलब, bull seal यह रहा है, एक एसे bull seal भी मिला था, bull बना हुआ है देखो है, यहां से a beautiful band हुआ है, आफ damn ला यह भी मिन पादात है, this bull blema हुआ है, इसको बना ही देता हू, यह bool बना हुआ है यह त्रेड़ मात करता है अब है जलता है को यह सील पर अपना लगा के वह सील को आपस में एक्सचेंज इंटर्चेंज करते थे एक बाटर सिस्टम की तरह बाटर सिस्टम अगर एकनोमिक्स पढ़े है तो बाटर सिस्टम क्या होता है कि किसी भी समान ना देके बाटर सिस्टम क्या होता है कि A के पास मान के चलो की वीट है A के पास wheat है और B के पास माम के चलो कि चक्की है तो क्या करेंगे अब A के पास चक्की नहीं है B के पास wheat नहीं है तो A क्या करेगा B के पास जाएगा और बोलेगा कि देखो तुम्हारे पास गेहूं तो है नहीं गेहूं तो मेरे पास 300 किलो मेरे पास गेहूं है तुम एक काम करो तुम 300 किलो को आपने चक्की में पीज दो और उसमें से तुम 50 किलो रख लेना अब क्या है कि इसने पैसा दिया ना इसने पैसा लिया इसने भी सर्विस दी एक वीट के कि ऐसी खेल जैंजेंगे इसी को बोलते हैं बार्च सिस्टम कि हम पैसा में देंगे एक समान तुम घर सपी यजवरी से तुम असी भीड द करेंगे वही चीज दॉść कर करने के लिए तो यहाँ पर ठपपा रहाँगा बुल का तो बुल सील के देंगे, इसी पशू पती सील सेंगे उसी पर को यहीं पशू पती सील है, व्य हमारे पास पशूपती स्वी फिर फां कि चरह बात हो रहा है इंडियस्वाली सीविलाजेशनर्य को में कितने वो लोग कितने वो लोग ऊलेज़ेबल हसने उसके अजके टाइम में भी आजके टाइम है, modern century कहते हैं, लेकिन अभी भी के टाइम में गटर दिखता है हम लोग को, गटर हम लोको नाली बहता हम दिखता है, लेकिन उस टाइम पे उस टाइम पी तरह आशा टेकनोलोजी था, उतना अच्छा है हमारे पास, civil engineers थे कह सकते हैं, आज के टाइम में दो civil engineers कहते हैं, उस टाइम के ऐसे civil engineers थे जिन्होंने, hidden drainage में दिखेगा ही नहीं, उस तरीके कर डिजाइन करके दिखा था, नाला दिखेगा ही नहीं, लीचे से लीचे चले जाएगा, उसके बाद a piece of woven cloth, a piece of woven cloth भी मिला था, तो हमने यहां पर मोहिंजोदारों में क्या कर पड़ा, कि मोहिंजोदारों is the biggest site in industrialist civilization, अगर biggest site पूछेगा तो industrialist civilization, अगर biggest site in industrialist civilization में इंडिया में पूछेगा तो राखीगड़ी, पूछेगा? पूछेगा GIज़िक पूछेगा तो राखीगडी राखी गड़ी लोकेसन लोकेशन कहा था शिंध पाकिस्तान रीवर था, सिंदू रिवर के पास इन्ड सरी थ reality, 오케이 1964 síndu किसका है रपपा का है उसके बाद हम बात करें एक्तिवेटर कुन था अधी बेनर जी रखल दास बेनर जी मोस्ट फैसिलेटीड साइट था मतलब बोस्ट लगजिरी टाइप था मोस्ट लगजी अच्छा यहां से ब्यास कर सकते हो न कि मोहन जो दारो मोहन मोहन क्रिशन जी को बोलते हैं अब मोहन क्रिशन जी ने अपने साइट को कर दिया फैसिलेटीड साइट बना दिया एक लगजरी क्या बना दिया लगजरी साइट बना दिया लगजरी साइट बना दिया ग्रेट बात स्विंग पूल बना दी ग्रेट ग्रेंडरीज बना दी ब्रॉंज डांसिंग गल उसके बाद hidden drainage बना दिया, civil engineer से उस टाइम पर, कितने अच्छे अच्छे, आप इसका जो हम trick है, याद करने का, trick हमारे पास ये है, कि हमने याद किया था, हमने याद किया था, कि excavator कौन था, रखल दास बैनर जी, रखल दास बैनर जी, रखल दास बैनर जी, तो अगर हम trick की बात करें, तो trick क्या था, trick था, कि मोहन जो दारो, इसके एक्रिमेटर कौन थे, रखल दास बैनर जी, रखल दास बैनर जी, अगर हम trick की बात करें, तो यहाँ से हमने trick किया, मोहन मतलब कृष्ण, कृष्ण जी के सामने कोई भी इनसान आ जाए, वो सब को क्या बना देंगे कि अपने सामने, सब क्रिश्ण जी के दासी है, तो क्रिश्ण जी ने रखल आड़ी बने जी को भी दास बना दिया, तो लोग क्या कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि मोहन ने, मोहन ने, दास बना कर रख दिया, अब क्रिश्ण जी को पसंद आया नहीं कि भाई, तुम मैंने अब खोज लिया तो क्या हुआ क्रिश्ण जी कुरोध में आ गया कि जी ने मोहन ने क्रिश्ण जी अब बना कर है रख दिया मतलब रखल रखल और दास मतलब दास तो दास हीone उसी से बना रखल रखल लखल दास व होता है उसके बाद हम बात करते हैं next यही हमारी देखिए यही था हमारा dancing girl जो हमने पढ़ा dancing bronze dancing girl मोहंजदारों में मिला था वह ऐसी यही था यही था यही था dancing girl लग रही है कोई यही dancing girl थी यही और यही था beard beard pressed man बीर्ड प्रेश्ट मैने पूछता है यह इंपोर्टेंट है पूछता है मेन हमारे पास यही दोनों है बाकी सबसे चोटे-चोटे है तुरत हो जाएगा उसके बाद क्या है चानुदारो जो था चानुदारो जो था वो उसको हम बोलते हैं लैंड के शायर अफ इंडिया अच्छा इसका जो लोकेशन था वो भी कहां था करें चानु दार की दो कोन से के पास ही है तो offshore के पास ही एब एसी तो जा रहा है यार है तो इस CON moet दार होए है उनका जोकेशन क्या था मोकेशन सी pewn MSA सिंद पाकिस्तन कॉन सरिवर के पास इंडस्तर कर दो फिराथ खirosती निया कि इसके बाद disconnect अल तो अल तुप क्याहा था न कि 1931 में हमारे पास gleichen ऑसनाल सीघोपाल मजूम्दार मजूम दार मजूम दार मजूमू दार नहीं मजूम दार स्ट्पाड आए थोड़ा बहुत खोधा उनको मिला नहीं उन्होंने छोड़ो कुछ नहीं आप परजीक खोध रहाँ तो इन्होंने छोड़ दिया लेकिन फिर चार साल के बाद एक फोरेंग आर्केलोजिस्ट आए एक नाम था jbau नाम थहां.. जौने र mirac not bear माई करी तो इक साल के बीच में ने पूरा चानूदारद हो खुज दिया अब फाइंडिंटेंग्स क्या घी इसकी इसकी इसकी' चौ stressing क्या ति तो क्याक्या महाँ पे मिला तो बीड मेकिंग फैक्टरी मिली यूज ऑफ लिप्स्टिक मिला ब्लैक लाइनर मिला कॉम मिला मतलब सजावट वजावट का पूरा मामला वहां पर था वुमेन वुमेन पूरा महां पर सवस्ती थी अच्छा एक आता है था डो शीटा डिल क्या होता है सीटा डिल होता है की जैसे अगर बात करें किसी ने जागर छोटा बहीं अगर देखा हो तो क्या होता था कि जो धोलगपूर के जो राजा थे यह कोई भी तुम देखो के किया राजा अपने बड़ा-बड़ा महला बनाती था इस अँठके ज tapesu इतना उठावा रहेगा। इतना ऊठावा रहेगा। यह किसा घर है? राजा का थीप त्यसे इस से इसे को प्रजा थी खैम कि दूर करूं करें चोटे-चोटे-चोरप्र चोटे-चोट यहां हिए प्राजा रहती हो गक्यों में और मंत्री का चोटा चोटा कम हो ग Sara ऐखाय में इस यह को सकने sudah कि राजा अपना-पना भर था वह तो बाड़ा ईचा अ चर्परेंग है और चछोटे-बोटे प्रजाथ चानुदारों में कोई सिटाडेल नहीं मिला हमारे पास कोई सिटाडेल नहीं मिला चानुदारों में कोई सिटाडेल नहीं मिला हमारे पास कोई सिटाडेल नहीं मिला चानुदारों और यह सिंग ऐसा एक्सेप्षिन है एक्सेप्षिन मतलब तो यहां से यह लग रहा है लेकिन अगर हम इसको वहां जाके वे देखेंगे न तो भूर सिस यहां जाएगा या तो कि दूसरा साइ्ट हैगा दो में से कोई एक रहेगा सेन सेम हैट में रहेगा आहिए समाने दो यहां कह सकते हुआ अपस मैं ήταν means CCP क्या समान कि क्या समान है खरीदने वाला समानी सब इक को यह समान है उसके बाद estrept इसको फिर रिवाइस कर देते हैं रिवाइस करने से पहले इसका ट्रिक जाल लेते हैं में तो ट्रिक ही होता है बता तो कोई भी देता है में तो ट्रिक याद करना होता है तो ट्रिक क्या है कि गोपाल मजूमदार गोपाल मजूमदार और जोन हेंडरी मैकरी जोन हेंडरी मैक कर देंद तो कि यह था कि यहां से हम व्यात करें किया के छेर सब्सक्रमा चाहें। तो जो रहे घ्रसप्रेद्थ कि do ऊपाल का रणव किया था खोपाल को फृट को मुझते हैं क्रिशन जी को कर देंड़ स्वलिशेशन क्रिशन जी ने बना starch कुछ तो बात है कृष्ण जी से लगाव है इंडस्वली सिविलाजेशन को अब कृष्ण जी का रंग क्या है क्रिश्ण जी का रंग काला है और यहां पे एक वर्ड आया चांद रंग क्या होता है का वी क्या होता है और वह तो सुर्च के रोशनी रफ्रेक्ट करते हैं कि तो अगतर को समत्य जाना है कि चानऊंदारो है चानऊंदारो होगा तो गोपाल मजुंदार गोपाल मजूम्धार 1930 में शुकित एक्षब करने हम सबतु के अजय आोगर में सभताइं एक नाम था जोन हेंडरी मेडरी किया नाम था जोन हैंड़री मेंकृ मैंक्री पूरा यहां बता दिया राजा का बड़ा बंगला होता है इनका फोटा बंगला होता है उसके बाद नेक्स साइड आता है रोपड नाम चाहिए रोपड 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 तो अगर हम रोपड की बात करें तो हो रोपड का जो लोकेशन था कहाँ था पंजाब में कहां था पंजाब में कहों से रीवर के पास त Ur tired सब्सक्राइब बोलने के पास्ытव जिसकों बोलते हैं डिस्कोवर्ट एयर का था shrink यूट्यव ड़िश्रमा बडरिक ठीशक्राइब धी को जाथ धो पर पढदो तो बडरिब फया यूड़ में snapping मिला था जमू एन कश्मीर में किसी को अगर याद होगा तो जमू एन कश्मीर में उनको साइट मिला था जिसका नाम था बुर्जोम पिछला वीडियो जो देख क्या होगा उसको पता होगा पार्ट वर नेशन हिश्ट्री बुर्जोम बुर्सॉप इसमें क्या था कि यहां पिंड न डॉर में यहां से अन्माजा रगाया क्यों सत्रेक्स कुछ साथ दफनाया न रिंब अभाडी लगाया कि जब आन न मर रहा होगा थो डॉर मर गया नहीं कहिंगे उसको साथ में दफना तिया गया हूँ एज याद as a pet के याद के रूप पे दोनों को साथ दफना दिया गया होगा तो वही यहां में buried of dog with man जला दिया गया उसका हमको अंच मिला था क्या मिला था अंच मिला था इसका ट्रीक का बात करें इसका ट्रीक को ज्यादा खास तो है नि कि वाइडी वाइडी शर्मा जी है यग्यदत शर्मा यग्यदत शर्मा अच्छा वाइडी वाइडी अगर हम ऐसे पढ़ें तो गुजरात में अब देखोगे कि वाइडी को न पागल बोलते हैं वाइडी को मतलब जिसे जेठा लाल का कोई सीरियल देखता होगा तारग मैं और रम बोलता चिसमा तो यह था रागता तो यहां तो यह सीरियल घ्क वाइडी द्लदुमे फागल और अभलगत अब क्या होता है कि पागल लोग हो पागल लोग क्या करते हैं तो कोई beneath the timeÃ BEN आएटा तो पैल्तिंग स्टोर कीवा तो पागल्स क्या होए रोभरे रोभाटे तो वही उसायम होते हैं उनको पठर पढते हैं तो वह रोभरते हैं मैं पागल इसका क्रिक हो गया जिए का यौन def depend लेते सुतले पंजाब था इसके बाद रीवर्लat तो पढ़ते crown differently 153 1955 है उसके बाद excavator कौन था याकट दश्रमा वाइडी यह यह पथर पड़ा रो पड़ा बरीड क्या था अगर एंडस इंडस वाइड रोगा वाद रहा गया बात करें हम दोला विरा की तो नेक्स साइट है डोला विरा अच्छा यह लग सकता है कि ना आए इंडस फली शिव लेजिशन में लुट्वा जा सकता है 40-45 minutes कर जा सकता है, क्यों जा सकता है, क्योंकि अगर ancient history से question आया, अगर exam में ancient history से question आया, तो इसका न, मान के चलिए कि 55% chance है कि वो question पूछेगा, इंडस वैली civilization से पूछेगा, इसका 55% chance है, 55% chance है, इसलिए अराम से इसको तसलिए से इंडस वैली civilization, ancient history में, इंडस वैली civilization हो गया, morrian period हो गया, उसको न, अराम से किज़े तसलिए से, जल्दवाजी नहीं, बागे तो सब को अब जल्दवाजी में, अगर कर भी दिजएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन, इंडस वैली civilization, और एक morrian empire, इसको कम से कम तसलिए से किज़े, इसको तसलिए से कर लेते हैं, तो आपको अराम से 60%, 70% Asian history के question, अगर exam में आया, one day exam में आया, तो आप अराम से tackle कर सकते हैं, उसके बाद हम बात करें, दोलावीरा की next site, अब मेरे में जो sites है ना, वो हमने लगभग cover कर लिया, question आते हैं हरपा से, मोहिन्योदारों से आते हैं, कि findings क्या थी, हमारे पास, इसके findings क्या थी, findings किसने क्या खोजा, कोन से ER में खोजा, कोन से नदी के पास है, को क्या है, तो यह सब कोशन दगर लगभग cover कर लिया है, तो अगर हम बात करें, next की तो हमारे पास 2-3 चारी बच गया, डोलावीरा बच गया, लोथल बच गया, काली बंगा बच गया, बनावली बच गया, लरखाना बच गया, और राखी-गड़ी बच गया, और शुर्ख ज़ली बच गया, उसके बाद हम बात करें, दोलावीरा की, अब हम थाड़ा सा जली-जली करेंगे, यह हमको रहे रटने वाली चीज होती है, यह थोड़ा सा समझी है, थोड़ा सा समझी है, अगर आपको 100% IVC, इंड़सली सेलेशन करना है, तो इसमें है, कि आप 30-40% समझ वाकि 60% रटी यह भी नहीं कह सकते कुछ अपने दिमाग से ट्रिक्स बनाईए या आप बार बार उसको पढ़िए तो हमारे पास आ गया डोलावीरा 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 का जो लोकेशन क्या है लोकेशन है हमारे पास कच गुजरात कच गुजरात यहां बात करें डोलावीरा के पास आएगा तो हमारे पास लोकेशन क्या है कच गुजरात रिवर कौन सा है घागर घागर डिस्कावर्ड इयर क्या है 1968 अब इसमें मैं कुछ एक्स्ट्रा नहीं बना सकता आपको कि 1968 है तो इसमें कुछ ऐसा इवेंट हो जाए नहीं आपको कुछ इसमें अब क्या है कि इसमें और फैंडिंग्स क्या थी फैंडिंग्स थी हमारे पास बुलोक अन्ड डिवन दिर्वन था वाटर हवेस्टिंग था नंबर और ओफ इंजर्वर से मतलब पानी यहाए एक अत्रुत होता है वह वो नंबर साफ वाटर हर्वेस्टिंग था यूज ऑस यह एक फोटो है हमेरे पास दोलाविरा का तो गुजरात का है गुजरात का है गंगर रिवर के पास है यह जब लेक्टर पूरा खतम हो जाएगा पूरा एशन हिट्री खतम हो जाएगा पूरा एशन हिट्री खतम हो जाएगा पूरा एशन हिट्री खतम हो जाएगा दस से बारा लेक्टर में उसके बाद आपको इसका पूरा पीडिएफ मिल लाएगा पूरा पीडिएफ मिल लाएगा जिसको आप नोट्स बनाएए लिखिए या तो इसी को पढ़ लेजिए तो इसकी फैंडिंग्स थी याद करने वाल 25 1962 ऐसका वेटर कौन थे रागनात राव कौन थे रागनात राव अच्छा घॉल ज्पी जोषी दोला वीरा अगर हम कोई चिक याद सोच सकते हैं तो एक ट्रीक बन सकता हिके ड्वोल ज्पी जोशी कान थे मिर्जापूर अगर किसे ने देखा होगा तो जेपी यादव करक के लिए ब सुछ स्टिविपी आदव सेन का भाहिः था सिंगा भाई था जब उसका भाहिः जीता था थो दो सा जेपी नहीं देखा यह किने लिए नहीं दें लोटेखियाकट हम रिघ या करेक्टब जेपी 1set हुड लेक्ट तो ुट गागरा इस बट वाल तो गागर भी रिवर याद हो गया याद करने का ठीक वरा यह कुछ भी आद किजिए उसके बाद बात करते हैं लोथल का लोथल का हम लोकेशन पता दिया रिवर हो गया बगवा डिसकवर्ड यह भागवा डिवर क्या है डिसकवर्ड यह उनिश्च लोथल के वह क्या था डॉक्याड था बीड मेकिंग फैक्री यहां भी मिली थी बटम सील भी मिला था फायर अल्टर्स भी मिले थे पेंटिंग जार अर्लिएस कुल्टिवेशन ऑफ राइस फैट अलिफेंट टीथ यह सब हमको कहां मिला था लोथल में मिला था इट इस होसा इंपोर्टेंट कुछ सकता है कि डॉक्याड थो बहुत ज्गह मिला लेकिन चबसे बिघ्र चुम चा था सबसे बीड़ेश्टस कॉन था सबसे बीगस्टस है अमारे पास लोथल में बिइवाipिस कहां था डॉक्याड न निए यहां और यह थी रीट पूर्स पूछेगा तो मुहन जोदारों खडब्त हैं उसके बाद हमारे बारे पास बिगस्ट डॉक्यार्ड ऑफ आईवेस भी हो गया इंडिस्वाली सिवलाइजेशन बिगस्ट डॉक्यार्ड लोथल है उसके बाद तो इसमें एक से मटना को याद कर लेजे का रागनाथ राव आर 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 लोभाई रार की मूवी चल गई ऐसा याद कर सकते है लोभाई लोभाई मतलब लोथल आर आर मतलब रागनाथराव मतलब फिरा पर अनधल याजने के अवे जैसे वरी ओन्द लगये है उंस टाइक है ठाली वरी स्थी थे में तो अदर साइट में दीख रहा था, तो काली, भंगा, लोकेशन क्या था, श्री गंगा-नगर, राजस्थान, रिवर क्या था, घंगर होया, सरोस्वती रिवर, सरोस्वती रिवर, के पास था यह वाला, डिस्कवड इया क्या है, 1961, एक्सकेमेटर कहुं थे, बिरिज बसीलाल से वांड़ा नहीं और बर्ट क्रिशन सुन्ट किर्शन से फैंडिंग सी एल्ट़म थे शीव लिंगर्ण फा में नीथि इसके बात करें तो यहां से हम अधिस्को ब्रीजवासी को हम यहां से ब्रीजवासी को यहां से बीबी interface अन्य UX cz यहां से बाल कृष्ण का थपड़ पकड़ते हैं और काली का काली बंगा का काली पकड़ते हैं यहां काली गोरा कोई रेशिजन नहीं चल रहा है लेकि समझने के लिए मैं यह लाइन बोल रहा हूं कि काली बीवी को थपड़ते हैं काली बीवी को क्या पड़ते हैं थपड़ थपड बढ़ते हैं तो ब्रिज ब़्रक बियगें आश्रान काली मतलब काली बंगा बीवी ब्रिज वासी बृज बृज बटमरीज बृज बृज वासी लाल थपड उसी मि Confirm हम हीन रिवर क्या था श्रान के वर्के पास नेक्स तो बनली यह 6-3 बात करें तो बन बन ली कि लोकेशन था नाना बनावली वर से म क्रेंगर ऊधर सवेंटीट्र X founder 1973 excavate प्रीकों थो कीते को बीया है अंचरोप्रोड stool जैनल मिला तको जब यह मिला केरаст को हम को जब अब यहां पर ArizonaRoad लख मिला तो जब आत्या त्व्यूचकारब अब क्या हुआ तो अब क्या हुआ कि हमारे पास oneTratiRat दोट्राब धरानकि जब मैंने इसका टोई देखा तो हम पता रहा हिस टाइम पे क्या होता था एंगरीकल्टेर होता था कि बना तो हमनें यह पूरा एसे हिस्टेरी बनाया है अब क्या है इसका क्या है इसका क्या है इसका कि Chris बनाने वाला बिश बनाने बला हमकिया विश्ट है हमारे पास आ गयाग बेहां हिश्ट विष्ट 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 है नहीं मतलब इंपोर्टेंट नहीं है अकर है भी इंपोर्टेंट नहीं है नहीं है इंपोर्टेंट फाइंडिंग्स क्या है बारले सेक्ट्रा उसके बाद नेक्स्ट पर आते हैं राखी गड़ी इंपोर्टेंट है उसके बाद लोकेशन का हिसार हर्याना में है रिवर का राखी गड़ी का रिवर अगर हम यहां से मैप में देखें राखी गड़ी हर्याना सबिसके पास के गड़ी और यहां है उसके पाद भी यहां है यमुना नदी के पास बहुत सकते हैं एक रिवर के पास जा रहा है जा झाल भी कह सकते हैं तो कुछ फिक्स नहीं लग रहा है विशना से को होड़ करेंगे तो हमारे पास एक्षाह्जावेटर ऐप्टानी लेकिन वह इंडिया में नहीं है वह पाकिस्तान में अगर इंडिया की बात करेंगे तो राखी गड़ी है findings क्या थी क्या थी क्या कोटा वील्स टोईज फिगुरीन्स पॉटरी असेक्टरा यह सब इसके क्या थे findings थे और राखी गडि नेक्स सब capable करते हैं शूरको तोरा इसा सब्सक्राइब इसका zh 2025 गुजरेत वह च्छोषी ने सबड़े था यह को च्छोच में है इसका डिसकवगर जोशी नहीं 1964 में यह ऐसा स्विलाइशन है जहां पर होर्स बोन मिले थे सुर्खरोड़ा साइट में तो इसकी फैंडिंग के अगर हम बात करें इसकी फैंडिंग की बात करें तो क्या है होर्स बोन है की ओर में फैंडिंग और क्या है ओल ग्रेफ से ओल ग्रेफ से इसको मेरे खेंडिंग क्यार किया है 1964 किस नहीं किया जोंशी ने जओतिलाइशना जिसके सुर में जोश है जिसके सुर में जोष है, वहाँ जोष मतलब सुर को तोड़ा, यहाँ पर हमारा ayuda civilization है, वह पूरा खतम होता है, इंडस्वाली सिविलाजेशन का हमारा यहां पर खतम होता है और यहां पर एशेंट हिस्ट्री जो हमने अभी तक बना के चले हैं वह हमने लिया है दस से बारा लेक्चर में खतम हो जाएगा उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे मिडीवियल इंडीवियल मिडीवियल भी हमारा करीब करीब साथ से आठ लेक्षर में खतम हो जाएगा फिर हम पड़ेंगे अगले दो मंत में हमारा खतम हो गयाएगा उसके बाद क्या कर लेंगे इसको पूरा रिवाइस कर लेंगे एक बार कि इन हरपा था मुहन जो छोटे-चोटे पॉइंट जो मैं लेक्चर से बीच में बताया है वह बहुत इंपोटेंट है उसको नोट डाउन करने का चीज़ है जब पूरा एशन हिस्ट्री खतम हो जाएगा तो इसका पीडिएफ मिल जाएगा लास्ट में जो अब सब इसमें कवर है इसके अलावा इंडस वादेसित में कुछ भी करना वन डेक्जान के लिए फाल्त है टाइम वेस्ट वेस्ट वैस्ट आइम है तो जितना इसमें है खाली अगर उतना ही आचाता है ने तो प्रिवियस यह जाकर देया एक लेक्शर वन कर लो लेक्शर झाल झाल